अपना पिछला वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से आप konica minolta bizhub 206 से दो तरीके से C2558 error को हटा सकते हो। बट अगर मान लीजिए कि उसमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आ गया है तो उसको आप खुद से नहीं हटा सकते। और मेरे मानिए तो कभी ट्राई भी मत कीजिएगा। आप अपने सर्विस प्रोवाइडर जो आपके कोनिका तरफ से रहते हैं आपके रीजन में, उनको कॉल करके बुला के उनसे करवा दीजिए। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, आपको ड्रम को खोलना पड़ता है, उसके बाद वहाँ पे ड्रम के अंदर आपको developer किट को निकाल के उसको या तो अगर ज़्यादा ख़राब हो गया तो चेंज करना पड़ेगा, या फिर उसको वॉश करके भी आप ओनली लगवा सकते हो उसी में और यूज कर सकते हो। अपना प्रॉब्लम इसलिए आया था क्योंकि आ, हमें एक्चुअली किसी ने डुप्लीकेट वाला जो उसका टोनर है वो ही दे दिया था। तो वो डुप्लीकेट टोनर का जो पाउडर आता है वो जाके developer के साथ मिक्स होके मतलब हम लोग का पूरा मशीन का गेम बजा डाला था। बट कोई नहीं, यहाँ पे हम लोग ओनली वॉश करके उसको लगवा दिए हैं, तो अभी बढ़िया चल रहा है। मैंने आपको कॉपी भी आगे दिखा देना है। अ, अगर developer आपका भी ख़राब हो गया रहता तो ज़्यादा प्राइस आपका नहीं आता, करीबन करीबन पंद्रह सौ से सोलह सौ के के अंदर आपको अवेल हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से इसको हमने कंप्लीट किया हुआ है। डबल फाइव एट को एरर जो आता है उसको हटा सकते हो। बट यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा जब आपको ड्रम खोलने का बारी है ना, तब खुद से ना करें, आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है उसको फ़ोन कर लें ताकि आपको आगे चल के और कोई दिक्कत ना हो। सो, हमने जो सर्विस के लिए बुक किया हुआ था konica minolta bizhub 206 में, वहाँ से सर्विस इंजीनियर आ चुके हैं। और यहाँ पे देखिए हमने ड्रम यूनिट को ऑलरेडी निकाल दिया हुआ है और इसका जो वॉश है ना यहाँ पे चल रहा है, मतलब सफाई चल रहा है, थोड़ा डस्ट बहुत ज़्यादा हो गया था यहाँ पे, इसलिए इसको पहले साफ़ करना ज़रूरी था। उसके बाद ही हम ड्रम यूनिट को खोलेंगे और उसमें से developer किट को निकाल के उसको साफ़ करेंगे। बस इतना सा ही काम है। ड्रम यूनिट हम आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमने खोल के रखा हुआ है। तो ये है अपना ड्रम यूनिट, ऊपर की तरफ हमने रखा होता। ये जो नीला कलर वाला रोल दिख, दिख रहा है आपको, उसी के अंदर में आपको आपका developer किट मिल जाता है। तो उसको भी हम खोल के साफ़ करेंगे। बट यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ड्रम के ऊपर देखिए एक लेयर बैठा हुआ है डस्ट का, तो इसी की वजह से भी दिक्कत आ सकता था। और भैया ने हमें बताया लास्ट टाइम हमने जो टोनर मंगवाया था वो डुप्लीकेट निकल गया था, सो उसी के वजह से अपना developer किट जो है वो उसके ऊपर इम्पेक्ट आ गया है। तो यहाँ पर हम पहले देख लेते हैं कि developer unit जो है वो ठीक है या डैमेज हो चुका है। तो यहाँ पे ड्रम यूनिट का अभी हम खोल रहे हैं, यहाँ पे हम developer किट को देखेंगे, एक छोटा सा रोल रहता है वहाँ पे। तो ये जो हम लोग का developer किट है डैमेज नहीं हुआ है, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हमें यहाँ पे पंद्रह से सोलह सौ रुपया का एक्स्ट्रा खर्चा लगने वाला था। बट developer किट बिल्कुल सही है, बस उसे वॉश करके हमने यहाँ पे लगा दिया हुआ है। और अभी हम यहाँ पे कुछ और प्रोसेस करेंगे, उसके बाद ही हम देख पाएंगे कि सही से अपना प्रिंट आ रहा है कि नहीं। उसके बाद यहाँ पे हमने इस तरह के कॉपी निकालना शुरू कर दिया, जो मतलब developer में थोड़ा जो हम लोग का डुप्लीकेट एक्चुअली इंक पाउडर था तो वो मिक्स हो गया था। तो उस मिक्स को हटाने के लिए कुछ आपको इस तरह से मतलब मारना पड़ेगा ताकि आपका जो developer में मिक्स हो गया है डुप्लीकेट वाला इंक वो हट जाए। यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने काफ़ी सारे मतलब ये किए थे, पूरा टोटल सब वही है, बहुत सारे मतलब ये किए। उसके बाद जब हमने इसको हटाया और नया पेपर लगवाया, उसके बाद हम लोग का जो कॉपी है बिल्कुल सही से आने लगा। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे किस तरह से आया था। पहले हटा, इसको पहले हटा देते हैं यहाँ से। तो फिर से मैं आपको यही पेज को कॉपी करके दिखाता हूँ। ये वाला पेज को कॉपी करेंगे हम यहाँ पे, और कुछ भी अभी फ़िलहाल नॉर्मल सेटिंग है हम लोग का। हमने कॉपी का कमांड दे दिया हुआ है, मशीन स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे देखिए हम लोग का कॉपी भी आ चुका है। तो ये रहा अपना कॉपी। सो देखिए हो गया बिल्कुल सही तरीके से, मतलब अपना कॉपी यहाँ पे निकल चुका है। सो इस तरह से मतलब आप C2558 error को हटा सकते हो। मैंने इससे पहले भी मतलब दो प्रोसेस बताए हुए थे। नॉर्मली जब पेपर आता है तो उसको हटा देते हो, ये तो एक नॉर्मल ऑपरेशन रहता है। बट जो सेकंड ऑप्शन रहता है ना, उसको आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा एरर क्लियर का ऑप्शन को यूज करना पड़ता है। बट अगर वहाँ पे भी आपका नहीं हो पाता है तो तीसरा वाला जो ऑप्शन होता है, जो हमने इस वीडियो में देखा, आपको developer को पूरा साफ करना पड़ेगा। developer को खोल के, यानी कि आपका ड्रम किट को निकालना होगा। यहाँ से आपका ड्रम किट निकलता है, ये, ये एक ठो नट यहाँ पे रहता है, ये, ये एक ठो नट रहता है आपका, और यहाँ पे एक ठो आ जाएगा और यहाँ पे एक ठो। तो ये चार नट को खोल के इसको हटा के आप अपना ड्रम को खोल के developer को इजीली साफ कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपना C2558 को एरर जो आता है उसको हटा सकते हो। बट यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा जब आपको ड्रम खोलने का बारी है ना, तब खुद से ना करें, आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है उसको फ़ोन कर लें ताकि आपको आगे चल के और कोई दिक्कत ना हो।
Friends, with this link you can follow us on Instagram and Facebook, and make sure to subscribe to the YouTube channel jogidotin right now. Just click on the subscribe button below this video. Thank you so much.